Hello friends, welcome back to my YouTube channel ARpopDesign में आपका स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं, मैं हमेशा आपके बीच में पीओपी डिज़ाइन की मार्किंग की वीडियो लाता रहता हूं और उसकी जानकारी मैं आपसे शेयर करते रहता हूं। तो आज मैं जिस डिज़ाइन के बारे में आपसे बात करने वाला हूं, आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं जिसकी मार्किंग कैसे करेंगे। देखिए, ये मेरा दस गुणे चौदह का एरिया है, ठीक है। ये बाहर बाहर दस और ये लंबाई इसका चौदह फीट है, ठीक है। और अंदर एक फीट छोड़ने के बाद ये हमारा आठ फीट बचा हुआ है, ठीक है। और ये पूरा लंबाई इसका चौदह फीट है और यहाँ से जब इसको एक फीट छोड़ेंगे तो ये तेरह फीट बचेगा, ठीक है। तो इसकी मार्किंग करूँगा, इसका पॉइंट मैं बताऊँगा आपको। तो चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर दीजिए कि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास पहुँच जाएगी। और लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। ये एक डिज़ाइन है, ठीक है, आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। तो इस मार्किंग को हम कैसे करेंगे, ठीक है, तो ये सब चीज़ें मैं आपको इसमें बताऊंगा, ठीक है। मैं इसका पॉइंट मैं आपको समझा देता हूँ कि कैसे मार्किंग करेंगे, ठीक है। ये मेरा एक रूम है, तो मैं ये बीच वाला मार्किंग आपको मैं समझा देता हूँ कि कैसे मार्क करना है, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहले क्या करेंगे कि हम यहाँ पे, ठीक है, हमें जो इमेज में दिख रहा है, यहाँ पे जो गली है वहाँ पे गली नहीं दिख रही है, इधर गली दिख रहा है लेकिन इधर हमको दिख नहीं रहा है। बहरहाल अगर गली होगी तो ये बीच वाला एरिया आप बराबर करके, ठीक है, आप यहाँ पे मार्किंग कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बहरहाल मैं आपको पॉइंट समझा देता हूँ कि कहाँ कहाँ आप मार्किंग करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करना है कि देख लीजिए, हमको यहाँ पे तीन फीट छोड़ देना है, ठीक है, और इधर भी हम तीन फीट ये छोड़ देंगे, ठीक है। देखिए, यहाँ पे तीन फीट छोड़ देना है और यहाँ पे तीन फीट छोड़ देना है, ठीक है। और यहाँ से क्या करेंगे, हम एक सर्कल घुमाएंगे, ठीक है, ठीक है। अब जितनी गली रखनी होगी, मान लीजिए हमको चार इंच की गली रखनी है, ठीक है, तो चार इंच की गली की मार्किंग हम कर लेते हैं। मैंने आपसे कहा है चार इंच रखने के लिए, ठीक है। बहरहाल आप इसे छः इंच आठ इंच भी रख सकते हैं, ठीक है। मैं एक समझाने के लिए चार इंच बताया हूँ। तो यहीं से हम इसको भी मार्किंग कर देंगे गली के, ठीक है। देख लीजिए, अब मैं आपको पूरा मार्किंग करके आपको दिखा देता हूँ कि कैसे कैसे मार्क करेंगे, ठीक है। उसके बाद हमको यहाँ से, ठीक है, एग्जाम्पल मैं आपको बता रहा हूँ, आप समझ लीजिएगा। यहाँ से हमको दो फीट ये छोड़ना है, ठीक है। उसके बाद हमको ये चार इंच गली छोड़ देनी है, ठीक है। एक चीज़ आप समझ लीजिएगा कितना कितना हम मार्किंग करेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ से हम यहाँ पे आप चार इंच छोड़ करके, ठीक है, देख लीजिए। उसके बाद यहाँ पे हम चार इंच छोड़ देंगे इसको, ठीक है, देख लीजिए यहाँ पे ये जो मार्किंग हमारी यहाँ पे छोड़ करके, ठीक है। अब जो मार्किंग हम घुमा देते हैं, ठीक है, देख लीजिए यहाँ से हमने ये तीन फीट छोड़ा, ठीक है। अब ये हम आठ फीट की जगह की बात कर रहे हैं आप, ठीक है। अगर आपका ज़्यादा होगा, ठीक है, तो यहाँ पे उसी हिसाब से जैसे चार छोड़ लीजिएगा, ठीक है, फिर उसके बाद इसको तीन रखिएगा, फिर इसको आप दो रख सकते हैं, ठीक है। बहरहाल ये हमारा तकरीबन वन पॉइंट एट है, ठीक है, ये हमारा वन पॉइंट एट है, ठीक है, आप ये देख पा रहे हैं, ठीक है, यानी एक फीट आठ इंच है, ठीक है। तो ये चीज़ मैं आपको इसलिए समझा रहा हूँ कि आप जहाँ भी मार्किंग रखिएगा, ठीक है, तो जहाँ जहाँ से जो मार्किंग घूमेगी वो मैं पॉइंट आपको समझा दे रहा हूँ, ठीक है, कहाँ से आप घुमा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे आएंगे, सेंटर पर रखेंगे, ठीक है। अब ये वाली मार्किंग हम घुमाएंगे कैसे, यहाँ से, ठीक है, देख लीजिए ऐसे घुमाएंगे हम यहाँ तक, ठीक है, देख लीजिए। फिर ये हम गली घुमा देंगे चार इंच की, देख लीजिए, ठीक है। हमने इस मार्किंग को यहाँ से घुमा दिया, ठीक है, इस वाले सेंटर से रख करके, और ये वाला मार्किंग हमने घुमा दिया, ठीक है, आप ये देख लीजिए। अब इसके बाद इसी वाले पॉइंट से, ठीक है, हम यहाँ पर मिलाएंगे, ठीक है, और इस मार्किंग को हम देखेंगे कहाँ तक आ रहा है हमारा, ठीक है, यहाँ तक आ रहा है, देख लीजिए। तो हम क्या करेंगे, यहाँ तक मार्किंग कर देंगे, इसको पहले चेक कर लेंगे हम, ठीक है, देख लीजिए इस तरीके से, ठीक है। उसके बाद ये गली वाली भी मार्किंग हम उसी तरीके से कर देंगे, ठीक है, देख लीजिए यहाँ पे कटिंग है, ठीक है, आप ये देख लीजिए, ये हमारा हो गया यहाँ तक, ठीक है। आपने समझ लिया कि ये मार्किंग और ये मार्किंग हमारी कहाँ से हुई है, ठीक है, हमने तीनों चीज़ आपको यहाँ पर बता दिया, ठीक है। अब जो नेक्स्ट मार्किंग हम क्या करते हैं, सबसे पहले कि यहाँ पे हम इस सेंटर पॉइंट से दो फीट हम तकरीबन लेंगे यहाँ पर, ठीक है, और एक हम यहाँ पर मार्किंग मार देंगे दो फीट, ठीक है, और हम ये मार्किंग मिला करके हम ऐसे मार्किंग कर देंगे, ठीक है, देख लीजिए यहाँ तक, ठीक, बाहर ये दीवार के आपके बाहर जाएगा, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। अगर आपका जगह नहीं है घुमाने के लिए तो आप पाइप का इस्तेमाल कर सकते हैं, पाइप से आप यहाँ पे रख करके मार्किंग लगा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पे आएंगे, यहाँ पे लेंगे हम तकरीबन यहाँ से दो फीट, ठीक है, देख लीजिए। ये क्या करना है आपको कि ये वाला एरिया और ये वाला एरिया बराबर रखना है, ठीक है। ये भी देखिए दो फीट हमने इसको भी रखा, ठीक है। उसके बाद चार इंच हमारी ये इधर हो जाएगी और चार इंच हमारी ये इधर हो जाएगा, ठीक है। ये दोनों एरिया आपको बराबर रखना है, चाहे जितने बड़े में बनाना होगा, ये वाला और ये वाला एरिया बराबर रखिएगा, बीच वाला ऑटोमेटिक आपका चौड़ा हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आप ये देख लीजिए कि हमने ये वाला मार्किंग लगाया यहाँ से सेंटर से दो फीट। अब इस वाले मार्किंग से हम, ठीक है, ये मार्किंग लगाया यहाँ से हम तकरीबन ढाई फीट हम पीछे आएंगे, ठीक है। अब एक चीज़ और इसमें समझ लीजिए कि आप जब छोटा बड़ा होगा तो ये मार्किंग है ना, इसी मार्किंग पे आगे पीछे करके आप मार्किंग कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। अब यहाँ पे आपको रखना है, ठीक है, और यहाँ पे लाना है, ठीक है, और यहाँ मिलाना है, ठीक है। और मिला करके एक बार हम इसको चेक कर लेंगे कि हमारी मार्किंग जा कहाँ जा रही है, ठीक है। तो देख लीजिए थोड़ा हमारा उस वाले मार्किंग पे गया, ठीक है। तो क्या करेंगे, थोड़ा सा और पीछे चले आएंगे, फिर यहाँ मिलाएंगे हम, फिर देखेंगे हमारे इस वाले मार्किंग पे आ गया, देख लीजिए। तो हम इसको ऐसे मार्किंग कर देंगे, ठीक है, देख लीजिए। उसी तरीके से हम ये वाली भी मार्किंग आगे बढ़ा करके जो गली है उसको भी मार्किंग कर देंगे ऐसे, ठीक है, देख लीजिए। तो तकरीबन हमारा उसी पॉइंट पे आ गया है, थोड़ा सा बस फ़र्क है, इसी पे आप आगे पीछे कर करके मार्किंग कर सकते हैं, ठीक है, जो मैं चीज़ बताया हूँ, ठीक है, वहीं से। अब इसके बाद क्या करेंगे कि हमने जो मार्किंग लगाया है दो फीट, कि यहाँ पे आएंगे और ये मार्किंग हमारे दो फीट के हैं, हम यहाँ पे ऐसे इसको मार्किंग कर देंगे, ठीक है, देख लीजिए। और जितना गली है गली का मार्किंग कर देंगे, ठीक है, देख लीजिए। बहुत ही सिंपल है, बहुत आसान है, बस मार्किंग समझने की इसमें थोड़ा सा दिक्कत है। आप जब समझ लेंगे मार्किंग तो कोई दिक्कत नहीं होगी आपकी मार्किंग करने में, आप आसानी से मार्किंग कर सकते हैं, ठीक है। अब इसके बाद आप ये सब मार्किंग आप समझ लिए, ठीक है। अब इसको हमको थोड़ा सा सीधा करना है, ठीक है। तो वो चीज़ मैं आपको समझा देता हूँ कि ये चीज़ हमको थोड़ा सा सीधा करना है, ठीक है। तो उसके लिए क्या करेंगे कि हमने ये जो मार्किंग लगाया है, अब क्या है कि ये मार्किंग थोड़ा हमको और इधर लाना है, ठीक है, क्योंकि हमारी यहाँ पर चौड़ाई थोड़ा ज़्यादा है, तो एक फीट हम और बढ़ा लेंगे तकरीबन। तो एक फीट हम यहाँ पीछे जाएंगे, जो हमारी मेन मार्किंग है दस फीट की, ठीक, वो आपका दीवार आ जाएगा, ठीक है। तो तकरीबन उतना किनारे आपको चले जाना है, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ फर्मा रखिएगा जहाँ तक ये आपका मिल जाना चाहिए, ये डिज़ाइन आपको जैसे कि फ़र्क नहीं दिखना चाहिए। उसके बाद थोड़ा सा ऐसे हम मार्किंग कर देंगे, ठीक है, देख लीजिए। उसके बाद इस पे आएंगे और इस पे मार्किंग करेंगे और इसके बाद हम यहाँ पर मिला करके इसको मार्किंग कर देंगे, ठीक है, देख लीजिए। यहाँ से पीछे से थोड़ा हम इसको अच्छे तरीके से मार्किंग कर देते हैं, ठीक है, ठीक है, देख लीजिए। आप चाहें तो वहाँ पे भी रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बहरहाल जो जैसे मार्किंग है थोड़ा सा हमारा यहाँ पर सीधा ज़्यादा राउंड नहीं है तो इसलिए थोड़ा सा आगे बढ़ा लिया। अगर आपको फुल फुल राउंड ही चाहिए तो आप वहीं पे मार्किंग यहीं से, ठीक है, यही वाली मार्किंग आप जो हमने पहले मार के रखा था यही वाला आप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो देख लीजिए ये मार्किंग हमारी इधर की हो गई, ठीक है। अब आपको मैं दूसरी मार्किंग समझा देता हूँ कि उसको कैसे मार्किंग करेंगे, ठीक है। और ये चीज़ है जो, ठीक है, ये चीज़ आपकी थोड़ा सा यहाँ पे ऐसे राउंड है, ठीक है, आप देख लीजिए, ठीक है। ये बाकी अदर मार्किंग यहाँ से हट जाएगा, ठीक है, आप इमेज में देख लीजिएगा, ठीक है, ठीक है, देख लीजिए। अब उसके बाद क्या करेंगे कि यहाँ पे एक मार्किंग हमारी यहाँ से कट करके और इस पे आई है, ठीक है। उसको मार्किंग करने के लिए इसी पर हम पीछे आएंगे, तकरीबन जो हमने मार्किंग किया वहाँ से एक फीट पीछे आ गए, ठीक है, एक फीट पीछे चले आइएगा, ठीक है। और वहाँ पर रख करके पहले आप चेक कर लीजिएगा, ठीक है, वहाँ पर रख करके आप पहले चेक कर लीजिएगा, ठीक है। तो एक काम करिएगा आप, ठीक है, ये जो मार्किंग आपकी है, ठीक है, हमने ये जो दो फीट रखा था, ठीक है, यहाँ पे आप काम कर, एक काम करिएगा, दो तीन इंच और पीछे कर लीजिएगा आप, ठीक है, यहाँ पे दो तीन इंच और पीछे कर लीजिएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, दो तीन इंच से कोई दिक्कत नहीं होता है, उतना फ़र्क चल जाता है, ठीक है। बहरहाल मैं बराबर रखा था कि आपको बराबर मार्किंग समझा सकूँ, लेकिन जब मार्किंग हमारी आएगी ही नहीं वहाँ पे बराबर तो थोड़ा सा दिक्कत हो जाता है, तो इसलिए आप दो तीन इंच अगर आगे पीछे कर लेंगे तो वो चलेगा, ठीक है। तो यहाँ से तकरीबन हम आएंगे, इसी मार्किंग से तकरीबन हम डेढ़ फीट पीछे चले आएंगे, ठीक है, और यहाँ पर रख करके हम एक बार चेक कर लेंगे, ठीक है, और इसको मार्किंग हम एक बार करके देख लेते हैं, ठीक है, देख लीजिए। उसके बाद हम इस वाले पर मिला करके भी मार्किंग कर लेंगे, ठीक है, देख लीजिए इसी तरीके से, ठीक है, देख लीजिए। तो तकरीबन ये हमारी मार्किंग कंप्लीट हो गई, आप देख लीजिए, ठीक है, कि ये जो मार्किंग आपका है, ठीक है, इसी पर से आपको करना है, ठीक है। तो यहाँ से हमने ये डेढ़ फीट पीछे ले लिया, वन पॉइंट फाइव फीट, ठीक है, यहाँ पे हमारा तीन इंच फ़र्क आ गया है, ठीक है, तो दो तीन इंच कोई दिक्कत नहीं होता है, ठीक है। और एक चीज़ और मैं आपको समझा देता हूँ, ठीक है, कि ये जो सर्कल है आप रूम के अंदर से नहीं घुमा सकते, ये भी और ये भी, ठीक है। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, आपको पाइप का इस्तेमाल ज़रूर करना पड़ेगा, ठीक है। और या तो आप नीचे कहीं चौड़ी जगह रख करके वो वाला एरिया इतना नाप करके और इतना दूरी रख करके, ठीक है, उसको आप घुमा सकते हैं, ठीक है। ये तकरीबन आपका आठ से नौ फीट के तकरीबन में आएगा, ठीक है, देख लीजिए। यहाँ से ये वाला तकरीबन आपका आएगा साढ़े नौ फीट मार्किंग, और ये वाली तकरीबन आपकी आएगी साढ़े सात फीट मार्किंग, ठीक है। तो इसको आपको बाहर रख कर घुमाना पड़ेगा, रूम में नहीं घूम पाएगा, ठीक है। और या तो आप पाइप का इस्तेमाल कर सकते हैं, यहाँ पर रख करके और यहाँ पर पाइप रख करके मार्किंग, और आप आराम से इसको सर्कल का शेप दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो में आप समझ गए होंगे कि कौन सी मार्किंग कहाँ से हुई है। तो इसको हम थोड़ा कलर कर देते हैं, थोड़ा सा इसको आप यहाँ से हल्का सा ऐसे राउंड से कर दीजिएगा हल्का सा, ठीक है। तो ये ऐसे थोड़ा सा दिख जाएगा, ठीक है, देख लीजिए। तो ये डिज़ाइन आपको कैसी लगी, तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये डिज़ाइन आपको पसंद आएगी। तो वीडियो पसंद है तो हमारे वीडियो को लाइक करिएगा और कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए कि हमारी वीडियो कैसी लगती है। तो शुक्रिया नेक्स्ट वीडियो के लिए।